ये एक बहुत ही मज़ेदार तजुर्बा है, जिसके लिए आपको सिर्फ मकई का आटा, कॉर्नफ्लोर और पानी दरकार होगा। इसमें दो हिस्से मकई का आटा लेंगे और एक हिस्सा पानी लेंगे और फिर एक बड़े बर्तन में दो हिस्से कॉर्नफ्लोर या मकई का आटा और एक हिस्सा पानी का डालकर इन्हें अपनी उंगलियों से मिलाएं। कुछ देर मिलाने के बाद आपको मकई का आटा और पानी का एक गाढ़ा घोल हासिल होगा। एक slurry बन जाएगी। इसकी एक खासियत है, इसमें अगर आप अपनी उंगलियों को धीरे धीरे डालें तो आपकी उंगलियां इसमें आसानी से दाखिल हो जाएगी और अगर आप तेज़ी से अपनी उंगलियों को इसमें दाखिल करें तो बहुत रुकावट आएंगी। यहाँ आप देख सकते हैं कि आपकी उंगलियां हल्के से इसमें दाखिल हो रही है, काफ़ी अंदर तक आसानी से दाखिल कर सकेंगे और इन्हें अगर तेज़ी से दाखिल करें तो वो ज़्यादा रुकावटें महसूस करेंगी। इसका एक और मज़ेदार तजुर्बा ये है कि आप अपनी पांचों उंगलियों को एक मुट्ठी बनाकर निका, निकालें। इसका एक और मज़ेदार तजुर्बा ये है कि आप अपनी पांचों उंगलियों को एक मुट्ठी बनाकर निकालें और फिर इस पर तेज़ी से मुक्के मारें तो ये एक दीवार की तरह आपके मुक्के की मज़ाहिमत करेगी और आपकी मुट्ठी वापस आ जाएगी। ये इसलिए होता है क्योंकि कॉर्न के कॉर्न या मकई के जो ज़र्रात है वो एक मजमुआ बना लेते हैं। जितनी तेज़ी से आप मुक्का मारते हैं वो उतनी तेज़ी से पास आते हैं और इतना ही ज़्यादा इनकी मज़ाहिमत या रेजिस्टेशन होता है।